So now South Indian Bank Limited अब देखिए पच्चीस रुपये तीस पैसे का प्राइस हमें देखने को मिला है एंड अब थोड़ा सा मूव जो है ना वो हायर साइड बढ़ा है। मैं यहाँ पर देख रहा हूँ तीन चार दिनों से यहाँ पर फर्स्ट टाइम हो रहा है ये छह महीनों में कि मूविंग एवरेजेस जो है वो क्रॉस हो रहे हैं। एंड south indian bank उन लोगों की पसंद जरूर होना चाहिए जिन्हें पेनी स्टॉक या सौ रुपए से या पचास रुपए के नीचे प्राइसिंग वाला स्टॉक चाहिए होता है। यहाँ पर आपको क्वालिटी देखने को मिलती है एंड मार्केट कैप भी इतना छोटा देखने को मिल जाता है कि अगर यहाँ से एक स्पाइक या एक बढ़ोतरी यहाँ पर आना स्टार्ट हुई तो आपका एक अच्छा खासा रिटर्न इस स्टॉक के अंदर जनरेट हो सकता है। सो मे बी यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अभी तक हम ईयर टू डेट के हिसाब से लॉसेस में थे, नेगेटिव रिटर्न में थे, बट यहाँ पर ढाई परसेंट के प्रॉफिट में अब आ चुके हैं। ईयर टू डेट की बात करेंगे तो चौबीस रुपये छाछठ पैसे का प्राइस था एंड हमने हाईएस्ट प्राइस जो छुआ है छत्तीस रुपए का एंड ऑफकोर्स हमने वहां से गिरावट एक आते हुए देखी है, बट अब थोड़े से हाल सुधर रहे हैं एंड इन महीनों में हमने जब से यहाँ पर ना छत्तीस रुपए से ब्रेक करना स्टार्ट किया है इस स्टॉक में, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मूविंग एवरेजेस जो है वो क्रॉस नहीं हो रहे थे, लगातार मूविंग एवरेज के नीचे काम करे जा रहा था ये स्टॉक एंड आज की डेट में मूविंग एवरेजेस क्रॉस हो रहे हैं एंड शायद आपको जो प्राइसिंग देखने को मिल रही है पच्चीस रुपये तीस पैसे, आप इससे बहुत दूर निकल जाए। अब south indian bank में जो है अचानक से ड्रैग आया, इसके पीछे का रीजन क्या है? क्या यहाँ पर आपके सामने नेट प्रॉफिट की कोई दिक्कत है? नहीं, यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इवन ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है, इस साल एक बेहतरीन ग्रोथ यहाँ पर देखकर जा रहा है south indian bank. उसके बाद अगर आप देखेंगे तो क्या ग्रॉस एनपीए बढ़ रहे हैं? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लगातार जो मार्केट में चिंताएं बनी हुई हैं कि आपका ग्रॉस एनपीए बढ़ रहा है, बाकी बैंकों की बात कर रहा हूं, यहाँ पर आपके सामने एसेट क्वालिटी थोड़ी सी ख़राब हो सकती है या माइक्रो फाइनेंस लोन में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, ऐसा यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है। डिपॉजिट गिर रहे हैं क्या? ऐसा भी कोई प्रॉब्लम नहीं नज़र नहीं आ रहा है। आप देखेंगे कि कई क्वार्टर से लगातार यहाँ पर जो है ग्रॉस एनपीए लगातार कम होते चले जा रहे हैं, एक भी स्पाइक हमें ग्रॉस एनपीए में नहीं देखने को मिला है। इवन करंट क्वार्टर भी यहाँ पर ना पॉइंट टेन परसेंट का ग्रॉस एनपीए कम ही हुआ है। नेट एनपीए में शायद कोई दिक्कत हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लगातार जो परफॉर्मेंस है वो डिलीवर कर रहा है ये स्टॉक। यहाँ पर अगर आप देखेंगे हर क्वार्टर में आपके सामने ग्रो ये जो आपका नेट एनपीए है वो लगातार कमी हो रहा है, लगातार कम हो रहा है। एंड मैनेजमेंट ने ये करके दिखाया सिर्फ और सिर्फ दो साल में, यानी कि जो मैनेजमेंट बैठी है south indian bank की, पहले दो साल पहले हाल कुछ और था, तभी एक सिंगल डिजिट में काम करता, छः या पाँच रुपए के आप प्राइस का ये स्टॉक बिक गया। बट उस टाइम के यहाँ पर ना आप यहाँ पर ना आप फाइनेंशियल देखेंगे एंड इस टाइम की अगर आप फाइनेंशियल देखोगे जमीन आसमान का अंतर है। एंड ये सिर्फ और सिर्फ दो सालों में चेंजेस हुए हैं, शायद सेकेंड ईयर चल रही है या दो साल हो चुके हैं, तो ये अपने आप में एक रिकॉर्ड स्तर की बात है।
बैंक को ना दोबारा जिंदा कर दिया है एंड यहाँ पर ना वो अच्छे से ग्रो कर रहा है। एंड ये स्पाइक तो आना ही था, या आपके यहाँ पर ना मार्केट इवन मार्केट टूटे तब भी मुझे यही लगता है कि south indian bank से बढ़िया स्टॉक यहाँ पर ना हो ही नहीं सकता बैंकिंग के अंदर, प्राइवेट बैंकिंग के अंदर, इवन मेन बोर्ड के अंदर की बात कर रहा हूं। यहां पर अगर आप देखोगे स्टॉक 33% 12 ट्रेलिंग मंथ में कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ से ग्रो किया, बट स्टॉक प्राइस की बात करोगे तो 3% की ग्रोथ हमें देखने को मिलती है। अब ये है आपके सामने असलियत कि भाई आपके फंडामेंटल स्ट्रांग हुए हैं बट आप स्ट्रांग नहीं हुए, आपका स्टॉक स्ट्रांग नहीं हुआ, बात इतनी सी है। तो यहां पर ना ये मौके लगते हैं कभी कभार, अचानक से आप जो है ना टूट कर एकदम चलने नहीं लगते, नहीं नहीं नहीं, ये बिल्कुल ही यहाँ पर ना खराब थ्योरी बना के रखे हो। लेकिन मुझे यही लगता है कि इससे बेहतरीन और कोई शायद स्टॉक हो ही नहीं सकता है small cap banking के अंदर। मार्केट कैप 10,000 करोड़ से नीचे, आपके पास सब कुछ है, आपके फंडामेंटल, आपके फाइनेंशियल सब कुछ अच्छा है। यहां पर सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज देखनी चाहिए, upside. And what about financial indicator, matter क्या करता है प्राइवेट बैंकिंग हो या सरकारी बैंकिंग हो, आपका प्राइस टू बुक वैल्यू ये चल रहा है पॉइंट सेवेंटी टाइम सिर्फ और सिर्फ प्राइस टू बुक वैल्यू पर, यानी कि अपने बुक वैल्यू से भी नीचे काम कर रहा है। इसकी बुक वैल्यू 35.91 रुपए का है एंड स्टॉक यहां पर है आपके सामने पच्चीस रुपए, बाईस रुपए हिट कर चुका है ये लोएस्ट लेवल। एंड आज की डेट में आपके सामने पच्चीस रुपए तीस पैसे, इसका हाईएस्ट साइड आना ही बहुत बड़ी बात है। ये छह महीने बाद हम हाईएस्ट साइड देख रहे हैं, इससे पहले यहाँ पर ना इतना स्ट्रॉन्ग मूव नहीं देता था। आपका पी रेशियो 5.41 है। आप सोचिए कि आप किसी 15 या 18 के पीई पर नहीं चल रहे हो, आप 5.41 के पीई पर चल रहे हैं। लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं, बट इससे बढ़िया मेरे ख्याल से और कुछ हो ही नहीं सकता। आपको बेस्ट प्राइसिंग पर ये मिल रहा है। जो लोग पेनी स्टॉक पर बिलीव करते हैं मार्केट में, मतलब ढेरों पेनी स्टॉक खरीद लेंगे, जैसे पाँच रुपए, पंद्रह रुपए, पच्चीस रुपए, तीस रुपए का, एंड लगा देंगे वहां पर बहुत सारे पैसे, एंड वहां पर डूबने का खतरा रहता है। फाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग नहीं देखने को मिलते हैं, स्ट्रॉन्ग होंगे भी या नहीं होंगे ये पता नहीं है। यहाँ सब कुछ मिल रहा है, strong financial, lowest price, cheapest valuation, सब कुछ मिल रही है। एंड ये मौका दे रहा था, तीन रुपए आपके यहाँ से निकल गए। तो मेरे ख्याल से यही है कि मौके पर चौका मारने चाहिए। ऐसे गिरते बाजार में आपको मौका मिल गया इसको बाई करने का। जिन लोगों ने बाई कर लिया बाईस रुपए, तेईस रुपए, चौबीस रुपए, ये आप बाई करके बैठे हैं ना लोअर लेवल पर, ये आपको मिल गया, मौका है ये आपके लिए। अब आपको यहाँ पर ना सिर्फ और सिर्फ यही देखना है कि आप एक लॉन्ग टर्म नजरिया इसमें बनाएं।
अब तक के बेस्ट फाइनेंशियल रहे हैं एंड ना चीपेस्ट वैल्यूएशन पर काम कर रहा है। तो यहाँ से एक ना थोड़ा सा स्पाइक आना चाहिए, कम से कम सत्ताईस अट्ठाईस रुपए पर काम करना चाहिए इस स्टॉक को, कम से कम सत्ताईस अट्ठाईस रुपए पर, तो इससे बढ़िया कुछ नहीं होगा। यहाँ पर अगर आप देखेंगे म्यूचुअल फंड का डेटा स्टार्ट हो जाएगा आपका पाँच तारीख से, पाँच दिसंबर से आपका म्यूचुअल फंड का डेटा आने लगेगा, उस पर नजर रखिएगा। सबसे ज़्यादा पैसा यहाँ पर बंधन स्मॉल कैप फंड ने लगा रखा है, इस स्कीम ने यहाँ पर 133 करोड़ रुपए पुट करे हैं, दूसरा इसके बराबर कोई है ही नहीं। तो यहाँ पर क्या म्यूचुअल फंड यहाँ पर बाई कर रहे हैं कुछ ऐसे स्टॉक्स को भी, ये देखना पड़ेगा। अब आप कह रहे थे लास्ट यहाँ पर south indian bank को कवर करो, मैं कवर करता था, मैं अपलोड नहीं कर पाया। मेरा आपको बताना था कि ये मूविंग एवरेज क्रॉस कर रहा है, लेकिन मैं आपको बता नहीं पा रहा था एंड मैं खुद भी भूल गया बताने के लिए। वो आप कल बोले तो मैं आपके सामने south indian bank को यहाँ पर कवर किया, बट मैं आपको बता दूं ये मैं ट्रैक कर रहा हूँ तेईस रुपए के आसपास, मैं इसको देखा यहाँ पर बाईस रुपए के आसपास से ये घूम गया, ठीक है ना। तो ये आप देखिएगा, ये जो ग्रीन लाइन है ये आपका फिफ्टी डेमा, ये जो ये जो बैंगनी लाइन है ये आपका हंड्रेड डेमा है, एंड ये आपका रेड ये टू हंड्रेड डेमा है, ठीक है ना। तो यहां पर आपके सामने एक अच्छा खासा पैटर्न बन रहा है, वो यहां पर इंपॉर्टेंट करता है। सबसे पहले फिफ्टी डेमा का लेवल काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपका पड़ता है चौबीस रुपए पर, तो मान के चलिएगा तेईस रुपए नब्बे पैसे, चौबीस रुपए, ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दूसरा आपका यहां पर जो है आपके सामने पच्चीस रुपए और चौबीस रुपए नब्बे पैसे, पच्चीस चौबीस रुपए नब्बे पैसे, ये आपका इंपॉर्टेंट है हाल फिलहाल में, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिएगा, ये दो चीजें काफी इंपॉर्टेंट है अभी के हाल फिलहाल की, आ, आ, अगर आप देखें तो। बट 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 यहां पर ध्यान रखिएगा, यहां पर लॉन्ग टर्म का नजरिया रखिएगा, because of मैं आपको बता दूं शायद ये ना मार्केट को आउट परफॉर्म करते, क्योंकि कुछ कुछ ना बैंकिंग स्टॉक्स हैं जो कि इस मार्केट को आउट परफॉर्म कर रहे हैं। मैं H D F C bank की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बुआ की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है ना, वो बुआ पे भरोसा नहीं है। तो यहां पर ना south indian bank हुआ, यहां पर आपका यहां पर फेडरल बैंक हुआ, ये आउट परफॉर्म कर रहे हैं, तो ये थोड़ा सा ट्रस्ट आ रहा है। शायद जो चीपेस्ट वैल्यूएशन है वो थोड़ी सी उसकी वजह से एक स्पाइक है, एक उभर कर आए, इसीलिए मैं कह रहा हूँ सत्ताईस अट्ठाईस की तरफ शायद ये मुड़ जाए, ठीक है ना। मैं अभी ये नहीं कह रहा कि छत्तीस चालीस के भाव आ जाए, नहीं नहीं, ये थोड़ा सा बहुत ही जो चीपेस्ट वैल्यूएशन पर आपको मिल रहा है शायद उससे थोड़ा सा ऊपर निकल कर आए, शायद यहाँ पर थोड़ी सी बाइंग हो रही है। सिंपल सी बात है, बस इतना यहाँ पर समझना है। बहुत बहुत लोएस्ट वैल्यूएशन पर ये स्टॉक मिल रहा है, बहुत लोएस्ट वैल्यूएशन पर।
तो ये लॉन्ग टर्म का नजरिया देखिएगा, क्योंकि मार्केट का अभी का करंट का सिनेरियो आपको प्लस प्लस देखने को मिल रहा है ना, ग्रीन ग्रीन देखने को मिल रहा है। कब थोड़ा सा डर लगता है इस जगह पर जहां पर मार्केट है, जिन लेवल्स पर, वो थोड़ा सा बहुत क्रिटिकल जोन है, उसको क्रॉस करना इतना आसान नहीं, उसके लिए वजह चाहिए, वो वजह है नहीं मार्केट के पास। तो हो सकता है यहाँ से कोलैप्स हो जाए। अब उस कोलैप्स से अगर मार्केट कोलैप्स होता है, यही असली टेस्टिंग का फेस होगा ये south indian bank के लिए कि आप कोलैप्स वाले मार्केट में आप कैसा परफॉर्म करके दिखा रहे हो। तो ये कोलैप्स में जब मार्केट कोलैप्स था, ये थोड़ा सा चलने लगा था, शायद लग रहा है कि मार्केट को आउट परफॉर्म करके दिखा दे। फिलहाल आपके सामने ये लेवल्स हैं, लेकिन मैं ये कहूँगा लेवल मत देखो, एक दो रुपए में कुछ नहीं रखा, ये आगे का आप सोच के चलिए, आगे के लिए। तो यहाँ पर ना लॉन्ग टर्म का नजरिया रखिए। ये डेढ़ दो रुपए के चक्कर में आप लेवल देखेंगे ये कुछ नहीं होगा। यहाँ पर जब मेरे को दिख रहा है यहाँ पर सत्तर अस्सी रुपए बनने के लिए, ठीक है ना, तो फिर क्यों मैं एक दो रुपए की झंझट में पड़ूं। तो जो पेनी लवर है, पेनी स्टॉक लवर है, उनके लिए तो बेस्ट चीज़ है, शायद इससे हटकर आपको कुछ मिल ही नहीं सकता। एक तो क्वालिटी, पैसा यहाँ पर सेफ है, बाकी जगह से तो लाख गुना अच्छा है। दूसरा यहाँ पर जो बैंकिंग में ढूंढ रहे हैं ना, इससे बढ़िया कुछ भी नहीं हो सकता। तो मेरे ख्याल से ये है, लेवल लेवल के चक्कर में मत पड़िए, ये शॉर्ट टर्म वॉर्ट टर्म वाले के लिए आपको पोजीशन बनानी है। आप ये जो इंपॉर्टेंट रेंज दिख रही है उस हिसाब से अपना जो स्टॉप लॉस रखना चाहे रखिए, शॉर्ट टर्म अप्लाई करना है पर करिए, स्टॉप लॉस हिट एग्जिट, लेकिन लॉन्गर टर्म के लिए यहाँ पर रखिए। ऐसे स्टॉक लॉन्गर टर्म में ज़्यादा बेनिफिट देते हैं, लंबे नज़रिया सोचेंगे ना तो फिर यहाँ पर ना एक अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर एंजॉय कर पाएंगे, सस्ती वैल्यूएशन वो मिल रहा है। सो that ये एक सबसे बड़ी बात रहती है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। एक बार निवेश से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर एडवाइस से जरूर सलाह लीजिएगा, या खुद की स्टडी करेगा, उससे बेहतर कुछ भी नहीं, खुद की स्टडी मास्टर। तो आप दीजिए मुझे अपडेट देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।